Hello guys, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए नई korean BL drama star struck episode one लेकर आई हूँ। ये कहानी है दो बचपन के दोस्तों की, जिनमें से एक को कब प्यार हो जाता है खबर भी नहीं होती है। उसे उम्मीद भी नहीं होती है कि उसका एक तरफा प्यार कभी मुकम्मल भी होगा। तो क्या ये सच है? Let's find it together. So without further ado let's get into the video. Episode की शुरुआत में हम एक छोटे से बच्चे से मिलते हैं जिसका नाम शो हंजुन है। हंजुन हमेशा की तरह रात में पार्क में तारे देखने जाता है, जहां पर उसे झूले पर बैठा अपने उम्र का एक लड़का मिलता है जिसका नाम यूजे है। हांजुन और यूजे पहली बार मिल रहे होते हैं। आसमान में तारे नहीं होते, फिर भी यूजे को आसमान की ओर देखते हुए वो पूछता है कि वो क्या देख रहा है। यूजे हांजुन को भी ऊपर दिखाकर पूछता है कि क्या वो तारा है जो इतना चमक रहा है। बदले में हांजुन यूजे से पूछता है कि क्या उसने कभी टूटते हुए तारे को देखा है। यूजे ने तो नहीं देखा होता है, पर हांजुन जब पहली बार यहाँ आया था तब उसने यहीं पर एक टूटता हुआ तारा देखा था, इसलिए ये जगह उसकी लकी प्लेस है। यूजे का भी टूटता हुआ तारा देखने का बहुत मन होता है, इसलिए हांजू अपने पॉकेट से अपना लक निकाल कर यूजे को दे देता और प्रे करता है कि वो भी टूटा हुआ तारा एक बार देख ले। यहाँ से उनकी दोस्ती की शुरुआत होती है। दोनों बड़े हो जाते हैं और हाई स्कूल में होते हैं। हांजुन की दोस्त यन चेयोंग हांजुन को बताती है कि वो यूजे को पसंद करती है। वो यूजे को पटाने में हांजुन को मदद करने के लिए कहती है क्योंकि यूजे उसका बेस्ट फ्रेंड है। तभी यूजे जो वहाँ पर बास्केटबॉल खेल रहा होता है एक गोल करता है। चेयोंग इसके लिए चेयर करने लगती है। वहाँ पर मौजूद सभी लड़कियां भी यूजे को खेलते हुए देखकर पागल हो रही होती है। चेयोंग हाजुन से कहती है कि बहुत जल्द उनकी ट्वेल्थ क्लास खत्म हो जाएगी, इसलिए तब तक वो यूजे को इम्प्रेस करना चाहती है। वो रिश्वत के तौर पर हाजुन को लिए एक और आइसक्रीम खरीदने के लिए कहती है और पूछती है कि यूजे को किस तरह की लड़की पसंद है, उसे प्योर, सेक्सी और क्यूट में से कैसी लड़की पसंद है। हाजुन चेयोंग को उसकी आइसक्रीम वापस करता है और उसे जाकर पढ़ाई करने को बोलता है। तभी यूजे उनके पास आता है और पूछता है कि वो लोग इतने पास खड़े होकर क्या करें। चेयोंग क्लियर करती है कि वो जैसा सोच रहा वैसा कुछ भी नहीं, उनके बीच कुछ भी नहीं। जिस पर यूजे कहता है कि वो ये जानता है क्योंकि उस तरह का रिलेशनशिप सिर्फ उसके और हांजुन के बीच है। उसके बाद यूजे चेयोंग से पूछता है कि वो ठीक तो है, उसने देखा था कि एग्जाम के समय उसकी तबीयत खराब हो गई थी। ये सुनकर चेयोंग स्माइल करती है और पूछती है कि एग्जाम के समय यूजे उसे क्यों देख रहा था। यूजे फ्लर्ट करता है कि क्या चेयोंग को देखने के लिए उसे किसी कारण की जरूरत है। क्लास में हाजुन यूजे से धीरे से कंफर्म करता है कि उसे चेयोंग की तबीयत के बारे में इंग्युन से ही पता चला था।
हाजुन यूजे को समझाता है कि चेयोंग उसे पसंद करती है, इसलिए उसे चेयोंग से इस तरह की बातें नहीं करनी चाहिए जिससे उसकी उम्मीद बने। हाजुन कंफर्म करने के लिए पूछता है कि क्या वो चेयोंग को पसंद करता है, पर उसे उसका जवाब नहीं मिल पाता है क्योंकि क्लास में टीचर आ जाते हैं। पढ़ाई के दौरान हाजुन और यूजे इशारों में बातें करके हंसते रहते हैं। क्लास खत्म होने के बाद दोनों कुछ स्नैक्स लेने जाते पर उन्हें उस दुकान में नहीं मिलते, इसलिए वो दूसरे दुकान में ढूंढने का फैसला करते हैं। वहां तक जाने के लिए वो लोग रेस लगाते हैं। खाने के दौरान हाजुन बताता है कि वो तीन महीने के लिए यूजे के ट्यूशन ज्वाइन करने के बारे में सोच रहा है। उसने बॉक्सिंग जिम में पार्ट टाइम जॉब करके कुछ पैसे बचाए हैं, उसी पैसों से वो क्लास अटेंड करेगा। ये सुनकर यूजे हाजुन पर प्राउड फील करता है। शाम को हाजुन अपने पार्ट टाइम जॉब पर जाता है और अपने कोच के लिए पंचिंग बैग पकड़ता है। तभी उसके कोच हाजुन को डांटते हैं क्योंकि उन्होंने हाजुन को उसके एग्जाम खत्म होने तक आने के लिए मना किया था, क्योंकि उसके पास पढ़ाई करने के लिए बिल्कुल भी समय नहीं बचता है। फिर भी वो आज आ गया, लेकिन हाजुन को काम पर आने में कोई दिक्कत नहीं होती। कोच पूछते कि क्या उसकी माँ को पैसे की कमी हो गई। हाजुन बताता है कि वो पहली बार इंश्योरेंस बेच रही, इसलिए उनका काम थोड़ा अच्छा नहीं जा रहा। कोच अगले महीने से हाजुन की सैलरी बढ़ाने के लिए कहते हैं और बदले में हाजुन को हर रोज़ तीस मिनट तक पंचिंग बैग को हिट करने के लिए कहते हैं, क्योंकि उन जैसे लोगों के पास फिजिकल स्ट्रेंथ होना जरूरी है। हाजुन आज से ही बॉक्सिंग की प्रैक्टिस करने लगता है। दूसरी तरफ यूजे घर पर पढ़ाई करने की कोशिश कर रहा होता है, पर उसका पढ़ाई पर ध्यान नहीं लग पाता है क्योंकि हमेशा की तरह उसके पेरेंट्स आपस में बहस करने लगते हैं। यूजे की माँ अपने पति से कमाने को लेकर शिकायत करती है क्योंकि सिर्फ वही सुबह से काम पर जाती है और वापस आकर घर का काम भी करती है, जबकि उसका पति नकारा की तरह दिन भर घर पर पड़े रहता है और टीवी देखते रहता है। हमेशा की लड़ाई से यूजे भी अब तंग आ चुका होता है। तभी हाजुन यूजे को मैसेज करके पूछता है कि क्लास डिवीजन एग्जाम कितना मुश्किल है क्योंकि उसने बिल्कुल भी तैयारी नहीं की है। यूजे मैसेज करता है कि एग्जाम बहुत टफ है, लेकिन वो आसानी से एग्जाम पास कर लेगा और फर्स्ट क्लास में रहेगा। उसके बाद यूजन सोचता है कि वो हाजुन को अपने घर की प्रॉब्लम के बारे में बता दे, पर उससे पहले हाजुन समझ जाता है कि आज फिर यूजे के घर में कुछ हुआ है, इसलिए वो यूजे को प्लेग्राउंड में मिलने को कहता है। यूजे का मन तो होता है पर वो मना कर देता है क्योंकि कल फर्स्ट पीरियड में ही उनका टेस्ट है, इसलिए अभी उन्हें सोना चाहिए। हाजुन का गुड नाइट मैसेज देकर यूजे स्माइल करता है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि हाजुन एग्जाम में पास हो जाता है और फर्स्ट क्लास के स्टूडेंट बनता है, जहां पर वो पार्क जिनवान से मिलता है। दोनों में बातचीत शुरू होती है। जिनवान बताता है कि वो एक साल से इस एकेडमी में पढ़ रहा है। जिनवान की नज़र हाजुन की चोट पर जाती है जो बॉक्सिंग प्रैक्टिस करते वक्त उसे लग गई थी। हाजुन बताता है कि वो बॉक्सिंग जिम में पार्ट टाइम जॉब करता है। जिम ओनर फ्री में उसे बॉक्सिंग करना सिखाते हैं। हाजुन जिनवान को भी पंच करने की टेक्निक सिखाने लगता है। तभी चेयोंग, इंग्यू और यूजे हांजुन से मिलने आते हैं। चेयोंग बताते हैं कि वो और यूजे बगल के क्लास यानी कि सेकंड क्लास में है और इंग्यू थर्ड क्लास में है। इंग्यू अपने दोस्तों के सामने प्रण लेता है कि वो बहुत जल्द थर्ड क्लास से फर्स्ट क्लास में आ जाएगा। उसके बाद सभी लोग अपने क्लास में चले जाते हैं क्योंकि टीचर पढ़ाने आ जाते हैं। हाजुन जिनवान की तरफ देखने लगता है, उसे पता होता है कि जिनवान चेयोंग को पसंद करता, लेकिन फिर भी उसने कभी चेयोंग को पाने की उम्मीद नहीं रखी, ना ही वो उसके साथ आगे बढ़ना चाहता है। वो उसकी सिर्फ क्रश है जिसे वो बिना किसी उम्मीद के और स्वार्थ के पसंद करता। तभी जिनवान एक कागज में लिखकर हाजुन से पूछता है कि क्या चेयोंग यूजे को पसंद करती है। क्लास खत्म होने के बाद जिनवान और हाजुन सेकंड क्लास में यूजे और चेयोंग को हंसते हुए देखते हैं, जिस पर जिनवान कहता है कि दोनों एक साथ क्यूट लगते हैं। जिनवान हाजुन से पूछता है कि क्या यूजे भी चेयोंग को पसंद करता है, वो यूजे का बेस्ट फ्रेंड है तो उसे तो पता ही होगा। जिस पर हाजुन कहता है कि वो श्योर नहीं है। और रही बात बेस्ट फ्रेंड की, तो ज़रूरी नहीं है कि बेस्ट फ्रेंड को एक दूसरे की सारी बात पता हो। जिनवान इस तरह का सवाल पूछने के लिए हाजुन से माफ़ी मांगता और वहाँ से चला जाता। उसी वक्त यूजे और चेयोंग भी बाहर आते। यूजे हाजुन से उसके एकेडमी के पहले दिन का एक्सपीरियंस पूछता। हाजुन बताता है कि उसने जितना सोचा था ये एकेडमी उतनी अच्छी नहीं। चेयोंग को लगता है कि हाजुन ऐसा इसलिए कह रहा है क्योंकि उसने अभी तक यहाँ का सेल्फ स्टडी रूम नहीं देखा। चेयोंग हाजुन को सेल्फ स्टडी रूम दिखाने ले जाती जो बहुत ही बड़ी होती और एयर कंडीशनिंग होती। चेयोंग खुद हर वीकेंड को यहाँ पढ़ने आती है, इसलिए वो हाजुन को भी यहाँ पर पढ़ने आने के लिए कहती है। इसी तरह यूजे भी उसे फॉलो करते हुए यहाँ आ जाएगा। हाजुन को भी स्टडी रूम काफ़ी अच्छा लगता है। शाम को हाजुन और यूजे साथ में पढ़ाई करने आते, लेकिन यूजे पढ़ते पढ़ते बीच में ही सो जाता। हाजुन जैसे ही यूजे से एक क्वेश्चन का डाउट क्लियर करने को बोलने वाला होता, तभी यूजे उसके कंधे पर सर रखकर सो जाते हैं। और इस तरह एपिसोड वन यहीं पर खत्म होता है। होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप मेरे वीडियो को लाइक और कमेंट कर सकते हैं। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.